Okay, first of all Venkat Prabhu sir, GOAT का एक्सटेंडेड वर्जन कहाँ है? हाँ, वही जो 3 घंटे 40 मिनट का होने वाला था। तुम भी यही सोच रहे होगे ना, तो क्या ये एक्सटेंडेड वर्जन के नाम पे हमारा कट चुका है या सच में कुछ आने वाला है? वेल, ये सवाल और इसी के साथ साथ और भी बहुत सारी मजेदार Movie news, thalapathy 69 के cast से लेकर LCU के Update तक सब कुछ कवर करेंगे आज के फ्लिक ऑफ के इस लेटेस्ट एपिसोड में। तो बिना और इंतजार किए शुरू करते हैं, स्टे ट्यून्ड। सबसे पहले बात कर लेते हैं baby john के बारे में, जिसको प्रोड्यूस कर रहे हैं atlee. एंड उन्होंने अभी खुद ही ये चीज कंफर्म कर दी है कि ये फिल्म थेरी का ऑफिशियल रीमेक है, लेकिन रीमेक शब्द ना यूज करके उन्होंने कहा है कि ये एक एडेप्टेशन है थेरी का। मतलब अकॉर्डिंग टू हिम ये एक फ्रेम बाय फ्रेम रीमेक नहीं होने वाला है थेरी का। थेरी के बेसिक प्रीमिस को उठा के कुछ चेंजेस किए गए हैं। एंड इस बार ये फिल्म एक सेंसिटिव टॉपिक को शोकेस करते हुए नजर आएगी, एंड वो है वुमेन सेफ्टी, जो कि ऑलरेडी थेरी में एक थीम था लेकिन उस फिल्म का सेंटर पॉइंट नहीं था। लेकिन I think इस बार baby john में वो थीम एक सेंटर पॉइंट बन के हमारे सामने आएगा। And honestly that is fine by me, because मेरे नजर में रीमेक्स ऐसे ही होने चाहिए जहां आप सिर्फ और सिर्फ रिक्रिएट नहीं कर रहे हो ओरिजिनल फिल्म को, बल्कि उसमें कुछ एडिशंस भी कर रहे हो, जो कैरेक्टर है उसका एक नया रेंडिशन प्रेजेंट कर रहे हो, प्लॉट को किसी दूसरे सब्जेक्ट में मोल्ड कर रहे हो। अगर सिंपल भाषा में कहें तो जो बेसिक आइडिया है फिल्म का उसको रिटेन करके कुछ अलग और बेहतर बनाओ, जिसकी उम्मीद मैं baby john से कर रहा हूँ। I have faith on Varun Dhawan as an actor. सही डायरेक्शन और सही स्क्रिप्ट में वो बंदा फाड़ देगा। बाकी देखते हैं, कुछ टीजर trailer हमारे सामने आता है तो और क्या हमको पता चलता है। इसके अलावा atlee के डायरेक्टोरियल प्रोजेक्ट atlee 6 के बारे में बात कर लेते हैं, जिसको वो बनाने वाले हैं Salman khan और kamal haasan के साथ। एंड गेस what, कि इस फिल्म में म्यूजिक कौन देने वाला है? Anirudh Ravichander, who is also a part of this team now. ये एक प्रॉपर एक्शन पैक्ड एंटरटेनर होने वाली है, जिसकी प्री प्रोडक्शन अभी अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगी एंड जो फिल्म की शूटिंग है वो स्टार्ट होगी जनवरी 2025 से। अब जहां Salman khan की बात हो रही है तो वहां पर उनकी फिल्म sikandar पे तो जोरों शोरों से काम चल ही रहा है, लेकिन अभी बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड वे में भाई का एक और प्रोजेक्ट अनाउंस हो चुका है and that is Kick 2। Sajid Nadiadwala ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पे Salman khan की ये फोटो पोस्ट करी, जिसमें कैप्शन था it was a great Kick 2 photo shoot Sikandar. ये हिंट करते हुए कि भाई की लाइनअप में अब kick 2 भी शामिल हो चुकी है। अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या ये फिल्म भी रवि तेजा की ही kick 2 का रीमेक होने वाली है जस्ट लाइक पार्ट 1, या फिर ये कुछ अलग फिल्म होने वाली है। पर्सनली मैं रवि तेजा वाले kick 2 का कोई बहुत बड़ा फैन नहीं हूँ। It was a massive downgrade from what is Kick was. So I hope कि ये लोग उस फिल्म को रीमेक ना करें। Salman khan की Kick was already a great improvement over the original, तो वो क्वालिटी सरपास ना सही लेकिन मेंटेन तो होनी चाहिए। प्लीज, मतलब दिल से I want to see this Salman Khan back, please please not this again, ये नहीं चाहिए हमें। We want the OG mass Maharaja of Bollywood back. And I hope कि ये जो फिल्म्स आ रही है Salman khan की अपकमिंग, ये बेनिफिशियल साबित हो इस केस में। बाकी अभी प्रॉपर तरीके से announcement होना बाकी है kick 2 की, वो भी हमको देखने को मिलेगी बहुत जल्द। राजकुमार संतोषी करंटली एक फिल्म डिस्कस कर रहे हैं आमिर खान के साथ, जो कि एक कॉमेडी फिल्म होने वाली है But there is a catch. ये कॉमेडी फिल्म टाइम लूप के कॉन्सेप्ट के अराउंड रिवॉल्व करने वाली है एंड करंटली फिल्म का जो टाइटल है वो है चार दिन की चांदनी। डिस्कशंस ऑन the way हैं और अगर चीजें सही से मटेरियलाइज होती हैं तो फिल्म को ग्रीन सिग्नल मिलेगा। कॉमेडी की बात करें तो राजकुमार संतोषी ने हमें अंदाज अपना अपना दी है, जो कि इवन आज की डेट में ahead of time comedy film है। And if he still has that touch तो उनकी ये सेम राइटिंग इस टाइम लूप के कॉन्सेप्ट में कॉमेडी के रूप में एक बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देने वाली है। अब बात कर लेते हैं Dhoom 4 के बारे में, जिसमें Ranbir Kapoor और विलन की लेगेसी को हमें आगे ले जाते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा जो Dhoom 4 है वो एक कंप्लीट रिबूट होने वाली है। इवन जो जय और अली का डुओ है played by Abhishek Bachchan and Uday Chopra, वो भी हमें इस फिल्म में नजर नहीं आएगा, बल्कि new set of young actors को cast किया जाएगा कॉप डुओ के रोल के लिए। एंड सिंस यहाँ पे यंग एक्टर्स लिए जा रहे हैं, इसका मतलब इस फ्रेंचाइज को भी और आगे बढ़ाया जाएगा। आदित्य चोपड़ा और विजय कृष्ण आचार्य इस फिल्म की स्टोरी को लिखेंगे। विजय कृष्ण आचार्य ने इससे पहले तीनों धूम की स्टोरी लिखी थी, which obviously went downhill in the third part, और फिर उन्होंने थग्स ऑफ हिंदुस्तान लिखी to finally hit the rock bottom. तो मतलब तुम देख लो, समझ लो और अपने एक्सपेक्टेशंस चेक में रख लो। 23 अक्टूबर जो कि है बर्थडे रेबल स्टार Prabhas का, एंड उनका ये बर्थडे इस बार कुछ एक्स्ट्रा स्पेशल होने वाला है क्योंकि एक ही दिन में तीन बड़े सरप्राइजेस Prabhas के फैंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हमें देखने को मिलेगा Spirit का एक ऑडियो ग्लिम्स टीजर, जैसे कि एनिमल मूवी का भी आया था एक सिमिलर वे में। नेक्स्ट है Fauji, जिसमें Prabhas का जो लुक है उसका एक फर्स्ट ग्लिम्स हमें देखने को मिलने वाला है। एंड थर्ड is raja saab, जिसका एक फर्स्ट सिंगल या फिर एक टीजर हमें 23 अक्टूबर को देखने को मिलेगा। मतलब ये तो ट्रिपल धमाका हो गया भाई। इसके अलावा the raja saab के शूट को लेकर भी एक Update है। तो लेटेस्ट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग जो इस फिल्म की शूटिंग है वो इसी साल नवंबर में रैप अप हो जाएगी, जिसके बाद से ये फिल्म पोस्ट प्रोडक्शन स्टेज में पहुंच जाएगी। नेक्स्ट Update अगेन है Prabhas की फिल्म Spirit को लेकर, जहां अभी कुछ दिन पहले न्यूज आई थी कि सैफ अली खान इस फिल्म में एज अ विलन हमें नजर आने वाले हैं। अब लेटेस्ट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग करीना कपूर भी उनको ज्वाइन करेंगी and both will be playing a villainous couple in this Sandeep Reddy Vanga directorial. And I think that is going to be one hell of a power house performance, क्योंकि दोनों मियां बीबी भाई खतरनाक विलन प्ले करते हैं। एक और डिटेल जो कि हमको हाथ लगी है Spirit के बारे में, और वो है Prabhas के कॉप कैरेक्टर के बारे में कि भाई जो ये कैरेक्टर होगा वो एक मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आएगा, as opposed to Kabir Singh and Animal, जहां पे हमारे प्रोटैगनिस्ट हाई क्लास सोसाइटी को बिलोंग करते हैं। This is again interesting, और देखने वाली बात यह होगी कि संदीप रेड्डी वांगा कैसे इस डायनामिक को एक्सप्लोर करने वाले हैं। अच्छा, I love this fact कि एनिमल को बैच किया गया कि भाई उसमें पुलिस नहीं है। So Sandeep Reddy Vanga is like, ये ले अगली फिल्म हीरो को ही पुलिस बना दिया, अब देखता रहे police. Jokes apart, crazy guy, crazy director and I love his work. ऐसे सनकियों की इंडस्ट्री को जरूरत है। अब बात कर लेते हैं thalapathy 69 के बारे में, जहां केवीएन प्रोडक्शन ने बड़े ही स्टाइल से अपने cast के नेम्स को रिवील किया and it is an insane cast. आओ एक एक करके देखते हैं कि आखिर फिल्म की cast में है कौन कौन। First of all we have Lord Bobby, जो कि मैंने ऑलरेडी फ्लिक ऑफ के लास्ट एपिसोड में ये बात बताई थी and now it's confirm, so never doubt your pop culture nerd. तो लॉर्ड बॉबी इस फिल्म में हमें एज अ विलन नजर आएंगे। We also have a strong female cast which includes Pooja Hegde, Mamitha Baiju and Priyamani. We have director Gautham Vasudev Menon also, जिनको दोबारा से पैसों की जरूरत होगी ताकि अपने डेब्ट्स को क्लियर कर सकें और जो उनकी फिल्म्स अटकी हुई हैं उनको रिलीज कर सकें। We have actor Narayan, जिन्होंने कैथी में बिजॉय का रोल प्ले किया था।
And lastly we have Prakash Raj on board. कल ही इसकी पूजा सेरेमनी भी हुई थी and now the film has officially entered production. और अभी थलापति विजय की बात हो रही है तो GOAT के बारे में भी बात कर लेते हैं, जिसने अभी कल ही ott को हिट किया है। और इससे पहले कोई पूछे, हाँ उसकी हिडन डिटेल्स वीडियो पे काम चल रहा है। अब फिल्म ott पर तो आ गई है, but there was a minor hiccup. Release से पहले कहा जा रहा था कि ott पे एक एक्सटेंडेड वर्जन आएगा जो कि 3 घंटे 40 मिनट का होगा, जहां ओरिजिनल फिल्म का रन टाइम 3 घंटे का था, मतलब कि 40 मिनट की extra footage, and that's crazy. What's more crazy की फिल्म ott पर आ गई एंड ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, हमें स्टैंडर्ड वर्जन ही देखने को मिला। And some people were disappointed and they were like.
Where is it? Where is it? Where is it?
तो अब सवाल यह है कि ये एक्सटेंडेड कट जो है वो सच है या फिर हम सबका कट हो चुका है। तो मैं बता दूं कि भाई मेकर्स ने इस बात को क्लैरिफाई कर दिया है एंड GOAT का जो एक्सटेंडेड कट है that is real, लेकिन उसमें थोड़ा VFX work और थोड़े फाइनल टचेस की जरूरत है उसे कंप्लीट करने के लिए। और एक बार सारा काम खत्म हो जाएगा तो इन सारे सीन्स को separately as a deleted scenes release किया जाएगा या फिर फिल्म में ऐड करके as an extended cut, for which अभी वेट करना पड़ेगा हमें थोड़ा और। काफी टाइम पहले खबर आई थी कि raj and dk ने SRK को एक स्क्रिप्ट पिच करी है एक एक्शन कॉमेडी के बारे में, जिसके बारे में कुछ भी कंफर्म नहीं हो पाया था। वेल वो फिल्म अब ऑन है and SRK is on board. And trust me, I want to say कि what Raj and DK has for SRK, because these two guys rarely miss and I hope that they also don't miss with SRK। ऐसे सिर्फ इतना ही नहीं, एक और जाने माने न्यू एज डायरेक्टर के साथ SRK का एक प्रोजेक्ट ग्रीन लिट हो चुका है and that is Amar Kaushik. ये पर्टिकुलर फिल्म maddock films के अंडर प्रोड्यूस की जाएगी और कहा जा रहा है कि ये एक बिग स्केल एडवेंचर फिल्म होने वाली है, just like Indiana Jones. And currently Maddock का जो हॉरर यूनिवर्स चल रहा है, SRK की ये फिल्म उसी मैडक में एक और यूनिवर्स को किक स्टार्ट करेगी। SRK की लाइनअप में पठान 2 और किंग ऑलरेडी है। Now we have two more exciting projects to look forward to. अब बात कर लेते हैं उस Update के बारे में जिसका मुझे, तुम्हें और हम सबको बेसब्री से इंतजार है and that is Kaithi 2, जो कि LCU की नेक्स्ट फिल्म होने वाली है, अगर कुली LCU में ना हुई तो। तो भैया प्री प्रोडक्शन वर्क जो है इस फिल्म का वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है एंड 10 अप्रैल 2025 से इस फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हो जाएगी। टोटल 50 डेज का शूटिंग शेड्यूल प्लान किया गया है जिसमें पूरी फिल्म को शूट करके रैप कर दिया जाएगा। मतलब 2025 के लास्ट या 2026 तक हम इस फिल्म की रिलीज को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एंड एक्टर सूर्या भी ज्वाइन करेंगे शूट को, who will be seen reprising his role as Rolex. Personally Kaithi is my favourite film in the LCU and मैं तड़प रहा हूं इसके सीक्वल के लिए। तो मतलब मुझे कोई भी trailer या पोस्टर मत दो, तो मुझे बस बता दो कि फिल्म कब रिलीज होने वाली है एंड मैं पहुंच जाऊंगा थिएटर में देखने। मैं मतलब इतना इंतजार कर रहा हूं इसके सीक्वल के लिए। अब बढ़ते हैं आखिरी Update पे, जहां पे कुछ अपकमिंग फिल्म्स के टीजर्स और ट्रेलर्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आ रहा है सिंघम 3 का trailer जो कि हमें देखने को मिलेगा 7 अक्टूबर को। Then we have Game Changer teaser जो कि हमें देखने को मिलेगा 10 अक्टूबर को। उसके बाद we have a second trailer of Kanguva जो हमें देखने को मिलेगा दिवाली में। And last but not the least Pushpa 2 का trailer जो कि हमको देखने को मिलेगा 15 नवंबर को। तो भाई यहाँ पे खत्म होता है फ्लिक ऑफ का एक और एपिसोड। बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अगर पहली बार यहाँ पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना ऐसी और वीडियोस के लिए। Till then, this is your pop culture nut signing off. We'll see you guys in the next video and thanks for watching.